हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है changelifehub चैनल में। तो आज की इस क्लास में मैं आपको बताऊंगा कि बीटीसी और ट्रिपल सी या फिर डीएलएड सारे एग्जाम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि कंप्यूटर के हैं, ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये आपके लिए खास इम्पोर्टेंट है जो कि कई बार जो है कि पेपर में पूछे जाते हैं। तो चलिए मैं आज का क्लास में स्टार्ट करता हूँ कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ जो कि ट्रिपल सी, बीटीसी इत्यादि जो है कि एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो ये मैं आपका सातवां क्लास है, इसके बदले छः क्लास जो है कि मैं प्लेलिस्ट में लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जब भी मैं नया वीडियो लाऊंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो ये क्लास आपके लिए खास इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास और देखते हैं आज के क्लास का पहला क्वेश्चन। तो आज के क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार जो है कि पूछे गए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट लगते हैं। चलिए इसको नोट डाउन भी करते रहिएगा और जिनको भी आंसर आता है वो जो है कि कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भी देते जाएंगे। तो देखते हैं कितने लोग को आंसर आता है और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे हेल्पलाइन का जो है कि सपोर्ट पिन है, आप वहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चन। एक डिवाइस जिसे छोटी और बुद्धिमान डिवाइस कहा जाता है, इनमें से कौन होता है? जो है कि कंप्यूटर का एक जो छोटी बुद्धिमान डिवाइस होता है उसको क्या कहा जाता है, कौन सा होता है? तो राइट आंसर जल्दी से बताइए आप। कंप्यूटर होता है या माइक्रो प्रोसेसर या प्रोग्रामेबल या सेंसर या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से इसका आंसर आप दे दीजिए। चलिए देखते हैं इसका आंसर, राइट आंसर क्या है। आंसर डी, यानी कि प्रोग्रामेबल, यानी एक जो बुद्धिमान डिवाइस है, क्योंकि इसमें क्या होता है तो इसका हो जाएगा प्रोग्रामेबल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मेमोरी में जानकारी आवश्यक नहीं है या वैध नहीं है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सरप्लस, वोलेटाइल, गार्बेज, सेंसोरेट, इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए। तो चलिए इसका आंसर हो जाएगा सी, गार्बेज। मेमोरी में जानकारी आवश्यक नहीं है या वैध नहीं है तो हो जाएगा गार्बेज, कूड़ादान। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक सीपीयू के अंदर प्रमुख घटक क्या-क्या होते हैं? एक सीपीयू होता है उसके अंदर क्या-क्या होते हैं? देखिए इसमें हो जाएगा control unit, register set, arithmetic logic unit, control unit, memory, arithmetic logic unit. तो इसमें से राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जल्दी से इसका आंसर दीजिए।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B, control unit, memory unit, arithmetic logic unit. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मोती का मुख्य घटक क्या है? मोती का मुख्य घटक कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नेटिक कार्बोनेट, केवल कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम सल्फेट, केवल कैल्शियम कार्बोनेट। तो राइट आंसर देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी, केवल कैल्शियम कार्बोनेट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक निबल कितनी बिट्स के बराबर होता है? एक निबल कितनी बिट्स के बराबर होता है? दो, चार, आठ, एक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, फोर बिट। एक निबल कितने बिट्स के बराबर होता है? फोर बिट्स के। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई है। कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, बिट। कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? बिट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। राइट आंसर, कितने बाइट्स के किलोबाइट के बराबर होता है? कितने बाइट्स एक किलोबाइट के बराबर होता है? देखते हैं इसका राइट आंसर बताइए। थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी आवाज़ की। राइट आंसर डी, एक हज़ार चौबीस बाइट्स का एक किलो बाइट्स होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा असेंबली भाषा को मशीन भाषा में परिवर्तन करता है? कौन सा असेंबली भाषा को मशीन भाषा में परिवर्तन करता है? इसका राइट आंसर देखते हैं क्या है, डी, असेंबलर। क्या है? असेंबलर। इसको नोट डाउन भी करते जाइएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। निर्देशों का सेट जो एक कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है। निर्देशों का एक सेट जो एक कंप्यूटर को बताता है क्या करना है। Matter, instructor, compiler, program, debugger. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा देखते हैं, डी, डिबगर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
डिस्क को ट्रैक और सेक्टर में विभाजित करने की प्रक्रिया है। Tracking, formatting, crashing, earthing, none of these. बताइए जल्दी से, एक हार्ड डिस्क से रिलेटेड है। तो राइट आंसर हो जाएगा बी, फॉर्मेटिंग। डिस्क को ट्रैक और सेक्टर में विभाजन करने की प्रक्रिया है फॉर्मेटिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक यूनिट का भाग है? निम्नलिखित में से कौन सा एक यूनिट का भाग है? राइट आंसर इसका हो जाएगा A, CPU. Central processing unit का भाग है सीपीयू। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डेटा संसाधित करने के दौरान प्रोग्राम और संसाधित जानकारी को अस्थायी में रखा जाता है। डेटा संसाधित करने के दौरान प्रोग्राम और संसाधित जानकारी को अस्थायीता में रखा जाता है। सेकेंडरी, रोम, रैम, सीपीयू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, रैम। जब हम कोई काम करते हैं तो हमारा डाटा जो है रैम में सेव होता है। पहले किसी प्रकार का कंप्यूटर डिजिटल घड़ी में पाया जा सकता है। किस प्रकार का कंप्यूटर डिजिटल घड़ी में पाया जा सकता है? Main frame, super computer, embedded computer, notebook computer. कौन सा, किस प्रकार का कंप्यूटर डिजिटल घड़ी में पाया जाता है? Right answer C, embedded computer, embedded computer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर प्रसंस्करण में पूल से प्रक्रियाओं का चयन करता है और उन्हें निष्पादन के लिए मेमोरी में लोड करता है। कंप्यूटर प्रसंस्करण में पूल से प्रक्रियाओं का चयन करता है, उन्हें निष्पादन के लिए मेमोरी में लोड करता है। तो इसका राइट आंसर है जॉब शेड्यूलर। एक काफ़ी इम्पोर्टेंट है, अभी तक जो नए स्टूडेंट जुड़ रहे हैं हमारे चैनल से, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए फटाफट। मदरबोर्ड पर सूचना घटकों के बीच में होकर जाती है। मदरबोर्ड में सूचना घटकों के बीच क्या होकर जाती है? Number C, bias. अगला क्वेश्चन देखते हैं, एसएमपीएस का मतलब है, एसएमपीएस का मतलब क्या है? जल्दी, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी बताइए, आपके लिए काफी सिंपल है। Switched mode power supply, right answer ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एनालॉग लाइनों पर डिजिटल डेटा ले जाने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण को कहा जाता है। एनालॉग लाइनों पर डिजिटल डेटा ले जाने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है?
Modem, multiplexer, modulator, demodulator. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। क्या है? ए, मॉडेम। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई है, बताइए जल्दी आंसर। राइट आंसर हो जाएगा बिट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कितने बाइट्स का एक किलो बाइट्स के बराबर होता है? इसका राइट आंसर आपको पता है one twenty four, one zero twenty four यानी एक हज़ार चौबीस बाइट्स का एक किलो बाइट्स होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तन करता है? राइट आंसर असेंबलर। तो ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आज की क्लास में जो है यहीं तक रहेगा। और ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि कई बार जो है कि बीटीसी, डीएलएड, ट्रिपल सी जो भी मेन मेन एग्जाम है जहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो आप जल्दी से चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। मैं हमेशा आपके लिए काफ़ी अपडेट वीडियो लाता रहता हूँ हमेशा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। तो thank you bye friend, thank you.